नमस्कार दोस्तों, मैं हूं राजेश और आप देख रहे हैं ANGEL TECH ANALYSIS. तो बात करेंगे आज BANKNIFTY के बारे में और BANKNIFTY में जो स्टॉक्स ट्रेड करते हैं उनके बारे में देखेंगे। इनके आज के लेवल कौन से लेवल ब्रेक हुए, कौन से सपोर्ट ब्रेक हुए, कौन से रेजिस्टेंस लेवल ब्रेक हुए, कहां से मार्केट ने सपोर्ट लिया, इन सब चीज़ों के बारे में चर्चा करेंगे। तो चलिए आइए शुरू करते हैं BANKNIFTY की वीडियो। तो इससे पहले अगर आपने हमारा चैनल सब्सक्राइब नहीं किया है तो चैनल जरूर सब्सक्राइब कर लीजिए और बेल नोटिफिकेशन जरूर प्रेस कर लीजिए ताकि आने वाली वीडियो की नोटिफिकेशन आपको सबसे पहले मिले। तो यहाँ पर देखिए आज जो BANKNIFTY ने जो क्लोजिंग दी है वो फाइनली कल की क्लोजिंग से दो जो है 200 पॉइंट्स की जो है नीचे की क्लोजिंग दी है। कल की जो क्लोजिंग हमारी आई थी वो उनतीस हज़ार दो सौ छत्तीस की क्लोजिंग थी और आज की जो क्लोजिंग आई हुई है वो उनतीस हज़ार इकतीस की क्लोजिंग है। तो हम कह सकते हैं 200 पॉइंट्स की जो है क्लोजिंग आज नीचे की हुई है। तो यहाँ पर आप देखिए कि यहाँ पर जो है कंटिन्यू एक तीन चार दिनों से एक नीचे की तरफ ही यहाँ पर देखिए सपोर्ट ले रहा है। मैं आपको दिखा रहा हूँ कि फाइनली ये तीन से चार दिन हो चुके हैं और यहीं पर मतलब BANKNIFTY कंटिन्यू इस लेवल को ना तो ब्रेक करके ऊपर की तरफ बाउंस बैक कर रहा है और ना ही ये लेवल अभी ब्रेक हो रहा है। एक चीज का और ध्यान रखिएगा, जब ये लेवल ब्रेक होगा तो यहाँ पर हमको कम से कम देखिए नहीं भी कुछ तो अट्ठाईस, यहाँ पर अट्ठाईस हजार का लेवल ब्रेक होने के बाद हम जो है जरूर देखेंगे अट्ठाईस हजार का लेवल। तो चलिए आइए हम चलते हैं पंद्रह मिनट के चार्ट में और देखते हैं कि मतलब आ, कल के लिए हमारे पास क्या अपॉर्चुनिटी है, कल के लिए हम क्या कर सकते हैं और आज फाइनली क्या हुआ। ठीक है, तो यहाँ पर देखिए फाइनली अगर मैं आपको यहाँ पर दिखाऊं तो ये देखिए पंद्रह मिनट का चार्ट मैंने लगाया हुआ है और पंद्रह मिनट का चार्ट लगा के यहाँ पर देखिए जो फाइनली आज कैंडल जो ओपन हुई थी, पंद्रह मिनट की कैंडल पे हम बात करेंगे। ये देखिए ये पंद्रह मिनट की कैंडल है और पंद्रह मिनट की जो कैंडल की ओपनिंग हुई थी वो एक देखिए रेजिस्टेंस लेवल के आसपास हुई थी। और मैंने यहाँ पर आपको जो है टेलीग्राम चैनल में मैंने यहाँ पर चार्ट आपको पोस्ट कर दिया था कि मतलब अगर इस हाई को क्रॉस करता है तभी हम बाइंग साइड जाने वाले हैं, अदरवाइज मार्केट जो है बेरिश लग रही है और इसके नीचे हम जो है सेल साइड जा सकते हैं। तो फाइनली देखिए यहाँ से ब्रेक होने के बाद जो है जो पंद्रह मिनट का जो कैंडल था वहां से ब्रेक होने के बाद उनतीस हजार तीन सौ पचास का जो लेवल ब्रेक हुआ वो देखिए अट्ठाईस हजार आठ सौ पचास के आसपास जाकर कहीं मतलब हम कह सकते हैं पाँच सौ पॉइंट्स जो है हम यहाँ पर जो है कैप्चर कर पाए। और फाइनली यहाँ पर मैंने आपको ट्रेड दिया था एक, और देखिए मैं आपको एक चीज और बताने की कोशिश करूंगा। यहाँ पर देखिए मार्केट यहाँ पर क्यों बाउंस बैक हुई, यहाँ पर देखिए एक यहाँ पर सपोर्ट था, ठीक है ना, अगर हम सपोर्ट भी इसको कह सकते हैं और अगर हम यहाँ इसको डबल बॉटम भी कह सकते हैं। देखिए फर्स्ट बॉटम ये था और सेकंड बॉटम ये था, यही वो देखिए रेजिस्टेंस था जहां पर यहाँ पर अगर आप देखेंगे ये देखिए ये जो मैंने ड्रॉ किया हुआ, चलिए मैं इसको पूरे ड्रॉ कर देता हूँ, आपको चीजें अच्छे से समझ में आएंगी। तो यहाँ पर ये देखिए ये जो रेजिस्टेंस था ये ब्रेक हुआ, ब्रेक होने के बाद ये सपोर्ट बना, तो यहाँ पर फर्स्ट बॉटम बना और यहाँ पर सेकंड बॉटम बना। तो यहाँ पर भी मैंने आपको कॉल दी थी, ये कॉल मैंने दी थी आपको उनतीस हजार की कॉल दी थी, ये थ्री नाइन्टी थ्री पर दी थी और इस कॉल ने जो हाई लगाया वो लमसम हाई क्या मतलब कंटिन्यू चलते रहा, फाइव हंड्रेड का जो है मतलब इसने टच किया। यहाँ पर देखिए हमने one is to seven, one is to eight का प्रॉफिट जो है आप लोगों ने बुक किया होगा। चलिए अब हम देख लेते हैं आज तो जो हुआ मार्केट में, चलिए वो तो आपके सामने था, वो सारी चीजें मैं टेलीग्राम चैनल में आप लोगों को कंटिन्यू मैं आपके साथ लाइव रहा, आप लोगों को चीजें बताते रहा।
अब यहाँ पर देखिए कल के लिए हमारे पास क्या लेवल इंपॉर्टेंट है। अब हम देखिए इसको 15 मिनट के चार्ट में हम यहाँ पर एक ट्रेंड लाइन ड्रॉ करेंगे। ये देखिए ये जो मैंने ट्रेंड लाइन ड्रॉ करी है, तो अब ये सारा दारोमदार कल का जो है हम इस ट्रेंड लाइन के ऊपर ही कल ट्रेड करने वाले हैं। अब इस ट्रेंड लाइन के देखिए, अब मैं आपको एक लॉजिक वाली चीज यहाँ पर बताने जा रहा हूँ, ध्यान से सुनिएगा। अब यहाँ पर अगर आप देखेंगे तो यहाँ पर देखिए एक यहाँ पर ये मार्केट जो है सपोर्ट ले रहा है, ठीक है। अब यहाँ पर दो सपोर्ट है इसके पास। देखिए आप कहेंगे दो सपोर्ट कौन सा है, यहाँ पर तो सिर्फ एक ही सपोर्ट ये जो मैंने ड्रॉ किया अभी यही सपोर्ट दिखाई दे रहा है। देखिए एक तो सपोर्ट ये है जो मैंने अभी आपके सामने ये ड्रॉ किया, दूसरा ये ट्रेंड लाइन का सपोर्ट। देखिए कहीं पर भी अगर आपको इस तरह के सपोर्ट मिले तो वो सपोर्ट जो है ज्यादा स्ट्रांग होते हैं, because यहाँ पर दो चीजों का स्ट्रॉन्ग सपोर्ट यहाँ पर इसको मिल रहा है। एक तो ये देखिए हॉरिजॉन्टल जो मैंने ड्रॉ किया है इसका सपोर्ट है, दूसरा ट्रेंड लाइन का सपोर्ट है। और यहाँ पर जो कैंडल बनी हुई है ये कैंडल भी अगर आप ध्यान से देखेंगे तो हैमर कैंडल है, जो कैंडल यहाँ पर बनी थी और यहाँ पर कैंडल बनने के बाद कम से कम तीन चार सौ पॉइंट्स की मूवमेंट ऊपर की तरफ हुई थी, जो कॉल मैंने आपको दी थी, ठीक है। तो अब देखिए यहाँ पर अब हमारे पास क्या वो देखिए ऑप्शन ये हमारे पास अब ये है कि ये देखिए अब मैंने ये चीज भी ड्रॉ कर दी, ठीक है। अब यहाँ पर अगर मार्केट फ्लैट ओपन होती है, देखिए अब मैं आपको यहाँ पर तीन सिनेरियो बताऊंगा। एक फ्लैट ओपन बताऊंगा कि मार्केट अगर फ्लैट ओपन होगी तो फिर वहां पे क्या हो सकता है। दूसरा मैं बताऊंगा कि अगर मार्केट गैप अप ओपन हो जाएगी तो वहां पर क्या हो सकता है। तीसरा मैं आपको बताऊंगा कि अगर मार्केट गैप डाउन ओपन हो जाए हो जाए तो हमको किस तरह से ट्रेड करना है। अब यहाँ पर देखिए, यहाँ पर अगर मार्केट जो है फ्लैट ओपन होती है तो फ्लैट ओपन होने के बाद आपको कम से कम यहाँ तक तो ट्रेड बिल्कुल नहीं करना है 29,150 के लेवल तक। जब 29,150 का लेवल यहाँ पर मार्केट ब्रेक करती है तो यहाँ पर जो पहला टारगेट हमारा जो होगा यहाँ पर कम से कम 150 पॉइंट्स का। 29,150 के बाद हमारा अगला टारगेट जो है 29,300 का होगा और अगला टारगेट होगा हमारा 29,450 का। और 450 का लेवल भी अगर ब्रेक कर देती है मार्केट तो यहाँ पर 29,560 और नेक्स्ट टारगेट जो है हमारा ये होगा 29,700 का। तो ये हमारे फ्लैट ओपनिंग में ये हमारे ऊपर की तरफ के टारगेट होने वाले हैं। अगर देखिए यहाँ पर मार्केट फ्लैट होती है, फ्लैट होने के बाद कुछ टाइम तक यहाँ पर सस्टेन करती है, मीन्स यहाँ पर एक रेंज बना लेती है। रेंज बनाने के बाद अगर ये ट्रेंड लाइन ब्रेक करती है तो ट्रेंड लाइन को ब्रेकआउट के बाद हमको कहां पर ट्रेड करना है, देखिए मैं आपको बता देता हूं। जैसे ट्रेंड लाइन ब्रेक हो गई, ब्रेक होने के बाद कम से कम एक पांच मिनट की कैंडल ट्रेंड लाइन के नीचे क्लोज होने दीजिए, उसके बाद हमने जो है ट्रेड करना है। देखिए अगर ये ट्रेंड लाइन कल को ब्रेक होती है तो हम यहाँ पर एक अच्छा खासा डाउनफॉल देख सकते हैं। अब देखिए ये तो था फ्लैट ओपनिंग की बात। अब मैं आपको बात करता हूं कि मार्केट अगर गैप अप ओपन हो जाती है, मार्केट में मान लीजिए कोई न्यूज आती है, कोई अच्छी न्यूज आती है, तो वहां पर मार्केट का किस तरह से जो है बिहेव कर सकती है। अब देखिए एक ट्रेंड लाइन देखिए मैंने आपके पास ये आपके सामने ये इस तरह से ड्रॉ करी और एक नीचे से ट्रेंड लाइन, ठीक है। तो यहाँ पर देखिए मान लीजिए कहीं आपको इस ट्रेंड लाइन के आसपास मान लीजिए मार्केट ओपन हो जाती है 29,300 या फिर उनतीस हज़ार मान लीजिए इस रेजिस्टेंस के आसपास ओपन होती है उनतीस हज़ार चार सौ पचास के आसपास या उनतीस हज़ार तीन सौ के आसपास। तो ध्यान रखिएगा ये रेजिस्टेंस लेवल है, यहाँ पर आपको कम से कम एटलीस्ट एक जो है रेड कैंडल का वेट करना है, मींस आपको एक नेगेटिव कैंडल यहाँ पर जाइए और नेगेटिव कैंडल के बाद ही आप यहाँ पर जो है सेल साइड देखिए। देखिए अभी फिलहाल के लिए हमारे पास यही रेजिस्टेंस है। ये रेजिस्टेंस देखिए क्योंकि आज मार्केट जो है इसी लेवल से ऊपर होकर नीचे गिरना चालू हुई थी। देखिए मार्केट जो है हमेशा हिस्ट्री को रिपीट करती है, इस चीज को ध्यान देकर ट्रेड किया करिए, ठीक है ना। पीछे मार्केट में क्या हुआ है, ये कैंडल फॉर्म हुई थी तो क्या हुआ था, इस सपोर्ट पे आया था मार्केट तो क्या हुआ था, ये सब चीजें जरूर देखा करिए क्योंकि मार्केट जो है हमेशा हिस्ट्री रिपीट करती है। सो, यहाँ पर अगर कल हमको यहाँ पर उनतीस हज़ार चार सौ पचास से उनतीस हज़ार पाँच सौ के बीच में कहीं मिलती है, उसके बाद नेगेटिव कोई भी कैंडल बनती है, उसके बाद कंफर्मेशन के बाद हम यहाँ पर सेल साइड जा सकते हैं। तो ये हमारा जो है देखिए गैप अप ओपनिंग के लिए है। यहाँ पर हमारा फर्स्ट टारगेट जो होगा वो उनतीस हज़ार चार सौ पचास या उनतीस हज़ार पाँच सौ के बाद से जब मार्केट नीचे गिरना चालू होगी तो वहां पर हमारा फर्स्ट टारगेट होगा उनतीस हज़ार एक सौ पचास का और दूसरा टारगेट होगा उनतीस हज़ार अट्ठाईस हज़ार नौ सौ अस्सी या नौ सौ सत्तर के आसपास आ सकती है। अब ये तो था गैप अप की बात। अब देखिए अगर मार्केट में यहाँ पर गैप डाउन ओपनिंग हो जाती है, देखिए अभी मार्केट उनतीस हज़ार के ऊपर क्लोज है, अगर मार्केट कहीं ओपन हो जाती है उनतीस हज़ार आठ सौ पचास, आठ सौ नब्बे, आठ सौ सत्तर, तो समझ लीजिए वहां पर हमको एक क्लियर कट हमको जो है इंडिकेशन मिल जाएगा सेल साइड जाने का। क्यों? अब मैं उसके पीछे लॉजिक आपको बताता हूं कि क्यों हमको इंडिकेशन मिल जाएगा। देखिए हमारे लिए सबसे इंपॉर्टेंट इस टाइम ये ट्रेंड लाइन है। देखिए मैं आपको चीज़ें बार बार बताता हूं, समझाता हूं। अब ये ट्रेंड लाइन ही हमारे लिए सबसे इंपॉर्टेंट है। जब तक हम इस, इस ट्रेंड लाइन के ऊपर हैं तब तक हम जो है बाई साइड देखेंगे और इस फाइनली इस ब्रेक होने के होने के बाद हम तुरंत जो है अपना व्यू चेंज करेंगे और सेलर बनेंगे। अगर देखिए हम इसको ट्रेंड लाइन को एक्सटेंड कर दें इस तरह से, तो ये देखिए हमको एक इस तरह का हमको क्लियर पिक्चर मिल गया। अब देखिए आपको यहाँ पर क्या दिखाई दे रहा है, यहाँ पर देखिए एक लोअर लो और लोअर हाई, ठीक है। तो यहाँ पर हमको वन टू, यहाँ पर दो लोअर हाई बन चुके हैं। मे भी देखिए कल क्या हो सकता है, इस ट्रेंड लाइन के आसपास जाकर फिर मार्केट रिवर्स हो सकती है और रिवर्स होने के बाद फिर जो है इस ट्रेंड लाइन को ब्रेक हो सक कर सकती है। देखिए मैं आपको पिक्चर दिखाता हूँ किस तरह से हो सकता है। मान लीजिए यहाँ पर ओपन होने के बाद इस तरह से जाके इस ट्रेंड लाइन को टेस्ट करने के बाद यहाँ पर इस ट्रेंड लाइन पर आएगा, थोड़ा सा यहाँ से बाउंस बैक करने के बाद फाइनली यहाँ पर इस तरह से ब्रेकआउट कल हो सकता है। तो इस चीज का ध्यान रखिएगा। देखिए चीजों को प्रेडिक्ट करना सीखिए, अगर चीजों का प्रेडिक्ट करना सीख जाएंगे तो वहां पर जो है चीजें आपको आसान लगने लग जाएंगी। तो देखिए ये हमारे दो सिनेरियो हो गए, जैसे मैंने आपको बता दिया ये दोनों सिनेरियो में जो है मार्केट इस तरह से काम कर सकती है, ठीक है। तो अब देखिए हमको क्या करना है, ये अगर गैप डाउन ओपनिंग हो जाती है तो गैप डाउन ओपनिंग में कम से कम आपको वो ओपनिंग जो होनी चाहिए वो उनतीस हज़ार नौ सौ के नीचे होनी चाहिए। ये हमारा पहला जो है आ, समझ लीजिए टर्म एंड कंडीशन हो जाएगी। यहाँ पर कम से कम 29,550 के नीचे ओपन हो, उसके बाद कम से कम जो पहली पाँच मिनट की कैंडल बने वो बेरिश कैंडल बने, उसके बाद हम जो है क्लियर कट वहां पर जो है सेल साइड जा सकते हैं। और वहां पर हमारा पहला टारगेट होगा 28,650 का, दूसरा टारगेट होगा 28,500 का और तीसरा टारगेट जो होगा वो होगा हमारा 28,370 का। तो ये हमारे नीचे के टारगेट हैं। और फ्लैट ओपन के बाद होने के बाद अगर ऊपर की तरफ जाता है तो यहाँ पर हमारा पहला टारगेट होगा ये ट्रेंड लाइन जो है 28,300। अगर ट्रेंड लाइन को ब्रेक करता है तो ये जो हमारा ये जो हमने रेजिस्टेंस ड्रॉ किया हुआ है ये हमारा 28,450, देखिए 28,300, 28,450 और 28,550। तो ये ऊपर के हमारे टारगेट हैं। नीचे के टारगेट हमारे हैं 28,650 और दूसरा टारगेट जो है 28,500 और तीसरा टारगेट जो है 28,350। तो मैंने ऊपर के टारगेट भी आपको बता दिए हैं, नीचे के टारगेट भी बता दिए हैं। अब सारा देखिए मार्केट जो भी डिपेंड है इन दोनों ट्रेंड लाइन के ऊपर ही डिपेंड है। अब ये जो ट्रेंड लाइन एक आप ऊपर की तरफ से देख रहे हैं, एक ट्रेंड लाइन ये नीचे की तरफ से देख रहे हैं। मतलब इसको हम देखिए मार्केट में हम कह सकते हैं एक सिमेट्रिकल ट्रायंगल पैटर्न यहाँ पर मार्केट में फॉर्म हो चुका है BANKNIFTY में। अब सिमेट्रिकल ट्रायंगल पैटर्न में आपको पता ही है, अगर आप पैटर्न के बारे में नॉलेज रखते हैं, टेक्निकल एनालिसिस के बारे में नॉलेज रखते हैं, तो आपको पता है कि आपको यहाँ पर क्या करना है। या तो ये ब्रेकआउट हो तो हम ऊपर की तरफ निकलेंगे, अगर ये नीचे की तरफ ब्रेकआउट हो तो यहाँ पर हम एक जो है बड़ा डाउनफॉल देखने को मिल सकता है, कम से कम 500 से 600 पॉइंट्स का डाउनफॉल देखने को मिल सकता है अगर ये ट्रेंड लाइन ब्रेक होता है तो। अगर ये ट्रेंड लाइन ब्रेक होता है तो हमको कम से कम यहाँ पर 300, 250 से 300 पॉइंट तो हमको एक साइड क्लियर कट देखने को मिलेंगे, ठीक है ना। तो इन चीजों का ध्यान रखिएगा। ट्रेडिंग जो है देखिए बहुत सिंपल चीज है, कोई कॉम्प्लिकेटेड चीज नहीं है। ये सारी चीजें मैं आपको टेलीग्राम चैनल में कंटिन्यू पोस्ट करते रहता हूँ, टाइम टाइम पे सारे चार्ट में पोस्ट करता हूं। देखिए मैं जब भी कोई ट्रेड लेता हूं तो ट्रेड लेने के बाद आपको कंटिन्यू चीजें बताते रहता हूं, वहां पर किस तरह से हमको ट्रेड करना है, कौन सा लेवल इंपॉर्टेंट है, कौन सा ब्रेकआउट हो रहा है, या मैंने कौन से ट्रेड लिए, वो सारी चीजें मैं आपको बताते रहता हूं, ठीक है। तो चलिए अब हम जो है मतलब बात कर लेते हैं यहाँ पर जो आ, हमने आज जो ट्रेड लिए थे टेलीग्राम चैनल में और जो मैंने आपको पोस्ट किया था, हमने ट्रेड क्यों लिए थे उसका लॉजिक समझेंगे, उसके पीछे का कारण क्या था, आखिर मैंने वहां पर क्या देखा कि हमने वो ट्रेड लिया। सेकंड देखिए, अगर आपने हमारा टेलीग्राम चैनल ज्वाइन नहीं किया है तो डिस्क्रिप्शन में लिंक है, वहां पे जाइए और टेलीग्राम चैनल जरूर ज्वाइन करिए। देखिए टेलीग्राम चैनल आपके लिए आपके लिए ही बनाया हुआ है, पब्लिक चैनल है, ठीक है ना। वहां पर आपको बहुत कुछ सीखने को मिलेगा। टेक्निकल एनालिसिस आप सीखना चाहते हैं, अगर आप लेवल ड्रॉ करना सीखना चाहते हैं, सपोर्ट रेजिस्टेंस ड्रॉ करना सीखना चाहते हैं, तो आप वहां से मेरे चार्ट को फॉलो करके बहुत अच्छे से सीख सकते हैं, आपको बहुत हेल्प मिलेगी। देखिए मैं आपको एक चीज बताता हूं, जरा ध्यान से सुनिएगा।
यहाँ पर कई ऐसे लोग हैं, मैं काफ़ी ऐसे लोगों को जानता हूँ जो उस मार्केट में पाँच साल, छः साल, सात साल से हैं, लेकिन उनको एटलीस्ट अभी कम से कम सपोर्ट और रेजिस्टेंस तक ड्रॉ करनी नहीं आती है, ठीक है ना। जिनको मतलब अभी भी प्रॉपर सपोर्ट और रेजिस्टेंस ड्रॉ करनी नहीं आती है, कि मतलब लेवल निकालने नहीं आते हैं, प्रॉपर ट्रेंड लाइन ड्रॉ करनी नहीं आती है। मैं ऐसे कई लोगों को जानता हूँ, ठीक है ना। सो देखिए यही चीजें इंपॉर्टेंट है। अगर आपको लेवल, आपके लेवल बिल्कुल एक्यूरेट ड्रॉ होने चाहिए। अगर आपका लेवल एक्यूरेट ड्रॉ नहीं है, मान लीजिए हमको लेवल ड्रॉ अगर यहाँ पर करना है और आपका लेवल ड्रॉ है यहाँ पर, तो समझ लीजिए आप तो फिर आप इसी लेवल के हिसाब से एंट्री लेंगे ना। तो यहाँ पर जब आप एंट्री लेंगे तो आप काफी लेट हो चुके होंगे और फाइनली यहाँ पर जो है नेक्स्ट टारगेट जब हमारा बुक करने का टाइम आएगा तब वहां पर आपको एंट्री मिलेगी। मान लीजिए हमने यहाँ से जो है ब्रेकआउट पे हमने ट्रेड किया और उनतीस हजार से, और हमने जो है बुक किया उनतीस हजार छह सौ पचास पे, तो हमने साढ़े तीन सौ पॉइंट बुक किया। और यहाँ पर आप वेट करेंगे ब्रेकआउट के बाद, तो जहां पर ब्रेकआउट के बाद आप एंट्री ले रहे हो वहां पे हमारा टारगेट हिट होगा। सो यहाँ पर देखिए लेवल ड्रॉ करना बहुत जरूरी है। सो अगर आप सीखना चाहते हैं तो जो हमारा टेलीग्राम चैनल जो, जरूर ज्वाइन करिए, वहां पे मैं अपने ट्रेडिंग आइडियाज देता रहता हूं, मैं क्या ट्रेड ले रहा हूं वो सारी चीजें मैं आपको वहां पर बताता हूं। चलिए मैं आपको अपने टेलीग्राम चैनल में लेकर चलता हूं और वहां पर मैं आपको चीजें आपको समझाता हूं कि आज जो है हमने किस तरह से ट्रेड किया, कौन-कौन से ट्रेड लिए थे। देखिए फाइनली जैसे ही मार्केट ओपन हुई थी सवेरे, तो मैंने आपको वहां पर बताना शुरू कर दिया था, निफ्टी के बारे में बता दिया था और बैंक निफ्टी के बारे में भी बता दिया था। तो यहाँ पर देखिए बैंक निफ्टी का ये चार्ट है। फाइनली देखिए पंद्रह मिनट का चार्ट है और यहाँ पर देखिए मार्केट रेजिस्टेंस के आसपास ही ओपन हुआ था। सो मैंने आपको बताया था कि अगर यहाँ पर इसका हाई ब्रेक होता है हम तभी बाय साइड में जाने वाले हैं, अदरवाइज हम सेल साइड में जाएंगे। देखिए अगर यहाँ पर बाइंग साइड में हमको ट्रेड मिलता तो यहाँ पर हमारा टारगेट बहुत छोटा होने वाला था, because कम से कम हमको एक ब्रेकआउट कैंडल हमको यहाँ पर चाहिए थी, वो लमसम यहाँ पर आ जाती तो ऊपर के लिए कम से कम साठ सत्तर पॉइंट ही बचते, तो हम जो है बाइंग अभी इधर नहीं करते। सो यहाँ पर हमको फर्स्ट पंद्रह मिनट की कैंडल हमको बेरिश मिल गई, उसके बाद हमने यहाँ पर सेल का ट्रेड बना लिया। पहला ट्रेड हमने लिया था उनतीस हजार चार सौ का, जो चार सौ बारह रुपये पर लिया था। इसको हमने कुछ क्वांटिटी निकाली चार सौ इक्यासी पर और 50% क्वांटिटी, उसके बाद हमने 30% क्वांटिटी फिर निकाली 563 पर और फिर फाइनली बुक किया हमने 692 पर। तो देखिए यहाँ पर हमने चार सौ बारह रुपये का चीज लेकर हमने छह सौ बानवे रुपये में बेचा, मतलब 250 पॉइंट से ज्यादा हमने यहाँ पर जो है लिया। तो ये चीजें होती हैं मार्केट में। अब ये देखिए ये निफ्टी का चार्ट है, ये भी सवेरे सवेरे मैंने आपको बता दिया था मॉर्निंग के टाइम में, लमसम आपको नौ बज के छब्बीस मिनट पर बता दिया था कि ये देखिए, देखिए इन चीजों को ध्यान से समझिए, चीजों को ध्यान से देखा करिए, चार्ट को ध्यान से समझिए। ये देखिए अब यहाँ पर ध्यान से देखेंगे तो आपको ये डबल टॉप पैटर्न दिखाई देगा। ये देखिए पहला टॉप यहाँ पर कल लग चुका था और फाइनली आज दूसरा टॉप यहाँ पर बन गया। तो यहाँ पर भी आपको मैंने बताया कि अगर हाई क्रॉस होता है तभी हम ऊपर की साइड में जाएंगे, अदरवाइज यहाँ पर गैप भी है तो यहाँ पर मार्केट नीचे गैप फिल करने की आ सकती है। तो यहाँ पर भी हमने जो ट्रेड बनाया था अपना निफ्टी में बनाया था, बारह हजार नौ सौ पचास की पुट हमने बाय की थी 74 में और इसमें हमने 122 पर हमने इसको बुक किया था। यहाँ पर फाइनली हमने 48 पॉइंट्स जो है बुक किए थे। तो अभी देखिए मैं आपको अगले चार्ट में लेकर चलता हूं और यहाँ पर बताता हूं कि किस तरह से हमने अगले ट्रेड किए।
अब यहाँ पर देखिए मैं आपको एक चार्ट यहाँ पर बत-, हाँ देखिए अब ये चार्ट मैंने आपको यहाँ पर अपडेट करके बताया था जो हमने 15 मिनट की कैंडल को देख लिया था। ये 15 मिनट का चार्ट है और ये चार कैंडलों में देखिए मार्केट 300 से 350 पॉइंट नीचे आ गई थी। तो इसी ट्रेड में हमने 250 प्लस पॉइंट यहाँ पर प्रॉफिट बुक किया था। अब ये देखिए मैंने निफ्टी बैंक निफ्टी का चार्ट मैंने अपडेट करके आपको यहाँ पर बताया था कि ये देखिए जो पंद्रह मिनट की कैंडल जो थी ये पंद्रह मिनट का ये भी पंद्रह मिनट का चार्ट है और यहाँ पर देखिए कम से कम सौ पॉइंट्स के नीचे की तरफ मूवमेंट हो गई थी। इसमें हमने अड़तालीस पॉइंट बुक किए थे बारह हजार नौ सौ पचास की पुट में, ठीक है। तो देखिए मैं जो यहाँ पर चार्ट वगैरह पोस्ट करता हूँ उन चीज़ों से आपको क्लू मिल जाता है, आपको एक हिंट मिल जाता है कि मार्केट किस डायरेक्शन में जा सकती है, आपको एक बनी बनाई चीज़ मिल जाती है। समझ लीजिए रेडीमेड चीज़ यहाँ पर मिल गई, आपको रेडीमेड चार्ट मिल गया, तो वहां से जो है आप जो है अपना दिमाग लगाकर जो है चीज़ें समझ सकते हैं। देखिए मैं आपको यहाँ पर प्रॉपर लेवल्स नहीं दे सकता हूँ because मेरे को दो तीन ग्रुप में यहाँ पर कॉल्स देनी होती हैं और मेरे को अपना पर्सनल ट्रेड भी करना होता है। सो मैं यहाँ पर चार्ट वगैरह आप लोगों के लिए मैं कम से कम पोस्ट कर देता हूँ। देखिए मेरे को काफ़ी मैसेज आते हैं, सर यहाँ पर भी कम से कम कुछ कॉल दिया करो, ठीक है ना। काफ़ी मेरे को ईमेल्स आते हैं, काफ़ी व्हाट्सअप आते हैं, काफ़ी मेरे को मैसेज आते हैं। सो देखिए मैंने जो है एटलीस्ट मैंने एक कॉल यहाँ पर देनी चालू की है, जो मैंने आज, आज भी आप लोगों को कॉल दी थी। वो कॉल जो मैंने दी थी वो थी उनतीस हज़ार की कॉल थी, वो मैंने आपको 393 पर दी थी और 500 पे उसको बुक कराया था। यहाँ पर देखिए हमारा स्टॉप लॉस सिर्फ 16 से 17 पॉइंट का था और यहाँ पर हमने जो है बुक किया कम से कम 107 पॉइंट। तो यहाँ पर one is to seven, one is to eight का प्रॉफिट हमने यहाँ पर आप, आपके लिए जो है मतलब उम्मीद करता हूँ कि आपने जरूर ये बनाया होगा, मतलब जो हमने 393 से लेकर जो है 500 तक हम इसको कॉल को ले गए थे। अब यहाँ पर देखिए, यहाँ पर मैंने आपको नियर अबाउट कितने बजे दिया था, ग्यारह बज के उनतालीस मिनट पर मैंने यहाँ पर अब बताया था अगर इसका हाई निकालेगा, अगर हाई निकालता है, ब्रेक करता है, तभी हम ऊपर की साइड जाएंगे, अदरवाइज अभी हम यहाँ पर बियरिश हैं because यहाँ पर प्राइस एक्शन बनना बाकी था। ये मेरा कर्सर देखिए मैं किस तरह से कर रहा हूँ, ये नीचे की तरफ आके ऊपर की तरफ जाके फिर ट्रेंड लाइन को टच करना यहाँ पर बाकी था। सो यहाँ पर प्राइस एक्शन बनना बाकी था, सो इसलिए मैं यहाँ पर बियरिश था। और यहाँ पर भी हमने जो बाय की थी वो उनतीस हजार की पुट बाय की थी चार सौ सत्तारह में और चार सौ बासठ में आकर जो है हमने इसको निकाली थी। अब देखिए इस चार्ट के बाद मैंने कुछ टाइम के बाद आपको ये चार्ट अपडेट करके दिखाया था, ये देखिए, ठीक है, ये पंद्रह पंद्रह ये पाँच मिनट का कैंडल है और ये देखिए कंटिन्यू नीचे की तरफ आने लग गया था। और ये देखिए फाइनली जो है नीचे हमारा जो टारगेट था इस जोन के आसपास, ये टारगेट भी हमारा अचीव हो गया था। नेक्स्ट देखिए मैंने आपको एक ये ट्रेड दिया था, ये था मतलब कि यहाँ पर देखिए वन टू थ्री तीन टाइम यहाँ पर टच हो चुका था और आपको मैंने यहाँ पर बताया था कि अगर ये यहाँ पर देखिए मैंने आपको क्लियर कट बताया था कि यहाँ पर हमको नीचे की तरफ बिल्कुल नहीं अभी देखना है, क्योंकि यहाँ पर अगर आप एरो देखेंगे तो आपको सिर्फ एक यहाँ पर एरो दिखाई देगा, यहाँ पर आपको दो एरो नीचे की तरफ वाला नहीं दिखाई देगा। Because क्यों? क्योंकि यहाँ पर देखिए मोस्ट प्रोबेबिलिटी बन चुकी थी, ऑप्शन चेन भी मैं कंटिन्यू फॉलो कर रहा था, ऑप्शन चेन के हिसाब से यहाँ पर जो डाटा जो बता रहा था, जो डाटा की मैंने वहां पर एनालिसिस की, वहां पर जो है मतलब ट्रेंड जो है बाइंग साइड का ही बता रहा था। सो मैंने आपको यहाँ पर बताया कि अभी इतना गैप बाकी है, ये जा सकता है मार्केट ऊपर, ठीक है। तो यहाँ पर देखिए फाइनली देखिए कम यहाँ पर जो मार्केट अभी चल ही रहा था तो मैंने यहाँ पर आपको पोस्ट किया था, ये कम से कम हमको 300 पॉइंट्स की जो हमको मूव मिली थी। तो ये देखिए कंटिन्यू देखिए ऊपर की तरफ जो है गया, यहाँ पर हमारी एंट्री थी और ये देखिए हमको टारगेट हमारा यहाँ पर फुल अचीव हुआ। तो देखिए मतलब मैं चीज़ें आप लोगों को बताते रहता हूँ, चीज़ें समझाता रहता हूँ, सिखाता रहता हूँ। देखिए मेरा काम बताना है, सिखाना है, समझाना है, समझना ना समझना आपकी मर्जी है। देखिए प्रैक्टिस करनी पड़ेगी, विदाउट प्रैक्टिस जो है यहाँ पर कुछ नहीं होने वाला है। अगर आप प्रैक्टिस नहीं करते हैं तो फिर आप जो है यहाँ पर कामयाब होने वाले नहीं हैं। यहाँ पर आपको कंटिन्यू प्रैक्टिस करनी होगी, अपने रूल्स फॉलो करने होंगे, अपने डिसिप्लिन फॉलो करना होगा, अपना देखिए मतलब जो भी रिस्क मैनेजमेंट है, मनी मैनेजमेंट, ये सारी चीज़ें फॉलो करके ही यहाँ पर पैसे बनते हैं। अगर आप सोचिए कि मतलब मैं ओवरनाइट पैसे बना लूंगा तो यहाँ पर ऐसा कुछ नहीं है, ऐसा पॉसिबल नहीं है, कोई मैजिक नहीं है यहाँ पर। सो आप थोड़ा प्रैक्टिस करिए, ये चार्ट सारी चीज़ें मैं आपके लिए ही यहाँ पर मैं कंटिन्यू पोस्ट करता हूँ कि आप भी यहाँ से प्रॉफिट बना लीजिए। Because देखिए अगर आपको भी मतलब, क्योंकि मैं जो कॉल अपने ग्रुप में देता हूँ वो कॉल अगर आपको चाहिए तो आप हमारे साथ अकाउंट ओपन कर सकते हैं। अकाउंट ओपन करने के बाद मैं आपको अपने पर्सनल ग्रुप में ऐड कर लूंगा और वहां पर मैं आपको वही कॉल दूंगा जो कॉल मैं पर्सनली खुद ट्रेड करता हूँ, वही कॉल आपको वहां पर फ्री ऑफ कॉस्ट मिलेगी। सो इसके लिए आपको हमारे साथ अकाउंट ओपन करना पड़ेगा, अकाउंट ओपन करके सेम अकाउंट में ट्रेड करना पड़ेगा। अब ये देखिए नेक्स्ट मैंने एक ये चार्ट आपको जो है पूरा एनालिसिस करके आपको बताया था कि देखिए किस तरह से मार्केट जो है मूव करती है। अब यहाँ पर देखिए ये फर्स्ट टाइम ऊपर की तरफ गया, नीचे की तरफ आया। अब यहाँ पर हमको एक ट्रेंड लाइन मिल गई और यहाँ पर हम देखेंगे तो यहाँ से एक सपोर्ट था, ठीक है। तो यहाँ पर भी हमने बाइंग का ट्रेड बनाया था, यहाँ पर बाइंग का ट्रेड जो मैंने आपको दिया था वो मैंने इसी के आसपास कहीं दिया था, ठीक है। तो यहाँ पर देखिए मान लीजिए आपको यहाँ पर तजुर्बा नहीं है या एक्सपीरियंस नहीं है ट्रेड लेने का, तो आप एटलीस्ट कम से कम यहाँ पर ट्रेड ले ही सकते थे, ठीक है ना। तो यहाँ पर because देखिए ये तीसरी बार आया था, तो यहाँ पर क्योंकि ट्रेंड लाइन हमको मिल चुकी थी, हमको तो सिर्फ ट्रेंड लाइन एक्सटेंड ही करनी थी, हमने ट्रेंड लाइन एक्सटेंड किया। और यहाँ पर देखिए फाइनली एक ये जो कैंडल आप देख रहे हैं इनसाइड कैंडल, इनसाइड कैंडल बनी थी। इसके बाद जो देखिए कितनी अच्छी मूवमेंट हुई, कम से कम 300 से 350 पॉइंट की मूवमेंट हुई थी। और ये जो मूवमेंट हुई थी वो 353 से लेकर अगर हम ऑप्शन की बात करें तो ये 29,200 की कॉल मैंने यहाँ पर बताया था आपको कि जैसे 29,160 का लेवल निकालेगा तो आप जो है 29,200 की कॉल बाय कर सकते हैं। यहाँ पर जो है देखिए ये थ्री फिफ्टी थ्री रुपीज़ से फोर नाइन्टी टू मतलब यहाँ पर गया था, मतलब यहाँ हम कह सकते हैं 130 से 140 पॉइंट का हमको यहाँ पर प्रॉफिट मिल सकता था। सो, देखिए ये ट्रेड मैंने नहीं किया था because मैंने ऑलरेडी छः ट्रेड कर लिए थे और छः के छः ट्रेड हमारे प्रॉफिटेबल थे, जिसमें से दो ट्रेड में ट्रेलिंग स्टॉप लॉस हिट हुआ था, जिसमें हमने ऑलरेडी हमने 50% क्वांटिटी वन is to to हमने बुक कर ली थी। स्टार्टिंग के जो तीन ट्रेड थे वो तीन ट्रेड में हमने बहुत ही अच्छा प्रॉफिट बनाया था। उसके बाद हमारा ऐसा कोई मूड नहीं था ट्रेड करने का, बट मार्केट बैठने कहाँ देती है, मार्केट तो कहती है मार्केट को देखिए, अगर आप रिस्पेक्ट करते हैं तो मार्केट आपको जरूर रिस्पेक्ट करेगी। सो मतलब मार्केट को रिस्पेक्ट करना सीखिए, ठीक है ना, मार्केट को समझना सीखिए। मार्केट से बहुत आसानी से पैसे बनाए जा सकते हैं। देखिए इंट्राडे ट्रेडिंग बहुत सिंपल है, बहुत सिंपल और बहुत सिंपल है। अगर आप चीज़ों को समझना शुरू कर देंगे, लॉजिक समझना शुरू कर देंगे, लॉजिक के साथ ट्रेड करेंगे, विदाउट लॉजिक जो है मार्केट में जंप नहीं करेंगे, फिर जाके पैसे बनेंगे। अगर आप रिस्क मैनेजमेंट फॉलो करेंगे फिर जाके पैसे बनेंगे। अगर आप आंख बंद करके यहाँ पर ट्रेड करते हैं तब पैसे नहीं बनेंगे, ठीक है। सो मतलब अपनी ट्रेडिंग में आ, थोड़ा प्रैक्टिस करना चालू करिए, इंप्रूव करिए अपनी ट्रेडिंग को। इंप्रूव के धीरे धीरे जो है देखिए प्रैक्टिस के साथ साथ ही इंप्रूवमेंट आएगी, ठीक है ना। उसके बाद जो है आप यहाँ पर आपको ट्रेडिंग जो है बहुत आसान लगने लग जाएगी। तो उम्मीद करता हूँ कि ये जो वीडियो मैंने बनाई है आप लोगों के लिए, आपको वीडियो पसंद आई होगी। अगर वीडियो पसंद आई हो तो वीडियो को लाइक और शेयर जरूर करिएगा, और नहीं पसंद आई है तो डिसलाइक करिए, कोई बात नहीं, ठीक है। और अगर आपने टेलीग्राम चैनल ज्वाइन नहीं किया तो टेलीग्राम चैनल जरूर ज्वाइन कर लीजिए, बिकॉज देखिए आपको वहां पर जो है कंटिन्यू टेक्निकल एनालिसिस सीखने का वहां पर मौका मिलता रहेगा, और यहाँ पर जो है जो लेवल्स मैं आपको दे रहा हूँ वो लेवल्स आप खुद ड्रॉ करके चीज़ें सीख सकते हैं। चलिए वीडियो पसंद आए तो वीडियो को लाइक और शेयर जरूर करिएगा। आज के लिए इतना ही, मिलते हैं कल के वीडियो में। जय हिंद।